हेलो दोस्तों, अभिनव नाम है मेरा, स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने YouTube channel maths by Abhinav Rajput में। तो आपको पोस्ट प्रेफरेंस फॉर्म भरना है और दो या तीन दिन बचे हुए हैं, एक तारीख से पहले भरना है। और आज बेसिकली आपका 26 तारीख 25 तारीख हो गया है। जब ये वीडियो मिलेगी आपको तो मतलब 25 है, I don't know आप कब देख रहे हो, ठीक है। तो आप में से ना बहुत लोग Auditor ऑप्ट करने वाले हैं, ठीक है। अब Auditor के साथ क्या होता है ना कि जैसे लोगों के पास ना छियालीस सौ ग्रेड पे में साउथ जाने का ऑप्शन होता है, तो वो लोग क्या करते हैं ना कि Auditor ऑप्ट करके चाहते हैं कि नॉर्थ में रुक जाए। तो मैं आज आपको बताऊंगा इनमें से कौन सा आपके लिए बेस्ट हो सकता है, ठीक है। इनमें ट्रांसफर पॉलिसीज क्या है, वर्क प्रोफाइल प्रोफाइल क्या है, प्रमोशंस क्या है, यूपीएससी के लिए बेस्ट कौन सा है, और इनमें से कट ऑफ किसकी ज्यादा रहती है, किसकी कम रहती है, कितनी कट ऑफ होगी, ठीक है, हम उस पर भी बात करेंगे, ठीक है। तो इन सब चीजों के बारे में आपको बताने वाला हूं। तो अगर आप पोस्ट प्रेफरेंस भर रहे हो तो एक बार ये वीडियो जरूर देख लेना, और अगर आपका कोई दोस्त भर रहा है तो उसको ये रिकमेंड कर दो जो Auditor लेना चाह रहा है, ठीक है। मैंने एक्चुअली इन पे JOB PROFILE वीडियो डाली नहीं है, वरना मुझे बनाने की जरूरत नहीं पड़ती, और मेरे पास अभी इतना टाइम है भी नहीं कि मैं इतना जल्दी में ये बना दूं, क्योंकि जब मैं इनके JOB PROFILE की वीडियोज बनाता हूँ तो मैं एक एक वीक तक रिसर्च करता हूँ, तब जाके मैं आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता हूँ। तो सबसे पहले देखो CGA, CAG and CGDA, ये तीन है। जो CGDA है ना, ये मैं आपको बताता हूं क्या है। मेनली जो डिफेंस जो होते हैं ना, जिसमें बेसिकली नेवी हो गया, ठीक है आपका, या फिर एयरफोर्स हो गया, या फिर जो आर्मी है, इन सब का ऑडिट करती है CGDA। ओके, then बात करते हैं CAG की। तो CAG क्या करती है, गवर्नमेंट की जितनी भी ऑर्गेनाइजेशन है अपार्ट फ्रॉम ऑडिटर्स, ठीक है, सॉरी CGDA, वो CAG करती है। सेम एज CGA के साथ भी यही होता है कि इन दोनों को छोड़कर जो बचता है उसको CGA करता है। काम सब में सेम है, इन सबका काम सेम है, ठीक है। सेम एज Auditor सिर्फ ऑडिट नहीं करता, अकाउंट भी मेंटेन करता है। सेम CAG भी यही करती है और सेम CGA भी यही करती है, अकाउंट मेंटेन भी करना और उसको ऑडिट भी करना, ठीक है। तो मेनली काम सबका ऑलमोस्ट सेम है, ठीक है। मैं आपको बता देता हूं, मैं पहले Auditor था CGDA में, ठीक है, तो मुझे I know इनका क्या JOB PROFILE है। Then मैं CAG में अभी डबल ए हूं, तो I know कि Auditor का क्या काम है, क्योंकि मेरे अंडर ऑडिटर्स हैं, मैंने ऑडिटर्स के साथ काम किया है, तो मुझे खुद पता है कि क्या करना है। और CGA में मेरे काफी दोस्त हैं जिनसे मैं पता करके मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। तो वर्क प्रोफाइल के बारे में बात करें तो ऑलमोस्ट सिमिलर है, ऑलमोस्ट सिमिलर है। CGDA में मैं कहूंगा कि CAG और CGA से थोड़ा ज्यादा वर्कलोड है। CGDA में ना एक तरह से सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी है ज्यादा, और आप अपने पोस्ट के मालिक खुद होते हो, ठीक है। एक डबल ए के अंडर काफी सारे ऑडिटर्स होते हैं, चार या पांच CGDA में, और सबको उसकी यूनिट या उसका काम मिला रहता है, वो काम आपको CGDA में करना ही करना है। CAG में थोड़ा कम है एज कंपेयर टू CGDA, इसमें सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी कम है, इसमें डबल ए के पास ज्यादा काम रहता है। ओके, तो डबल ए की रिस्पॉन्सिबिलिटी इसमें ज्यादा रहती है, हालांकि रिस्पॉन्सिबिलिटी उसमें भी ज्यादा रहती है। तो अगर मैं CAG के बारे में बात करूं तो CAG के बारे में मैं बात करूं तो CAG में मेनली जो वर्कलोड है Auditor का वो थोड़ा सा डाउन है एज कंपेयर टू CGDA, और CGA के साथ भी ऐसा ही है। अगर मैं ट्रांसफर के बारे में बात करूं तो Auditor का जो है वो ऑल इंडिया ट्रांसफरेबल है और ट्रांसफर फ्रीक्वेंटली होता रहता है, पांच साल आठ साल में आप एक स्टेट में बहुत दिन तक नहीं रह सकते हो, ठीक है। लेकिन होम टाउन जाने के चांसेस इसमें बहुत ज्यादा रहते हैं, आप होम टाउन जा सकते हो। मैं तरीका बता देता हूं कैसा है। फॉर एग्जांपल मान लो आप उत्तराखंड के रहने वाले हो और आपकी पोस्टिंग हो गई से, या फिर मान लो आप जयपुर के रहने वाले हो, ठीक है, और आपकी पोस्टिंग हो गई से तमिलनाडु में, ओके, तमिलनाडु में, ठीक है। अब आपको जयपुर जाना है तो आप क्या कर सकते हो, Auditor इन CGDA में ना हर थोड़े थोड़े दिनों में ना जो हार्ड स्टेशन है, कुछ एक स्टेशन है जो हार्ड है, लाइक जोशीमठ हो गया, लद्दाख हो गया, ठीक है, लेंसडाउन भी है, टेन्योर स्टेशन बोलते हैं, वहां पे आप जा सकते हो। वहां पे आप दो साल के लिए जाओ और दो साल के बाद ना फिर वो आपको आपके घर पे होम, मतलब आपसे फिर पूछा जाता है कि आप कौन से स्टेट में ट्रांसफर चाहते हो, कहां पे जाना चाहते हो। आपको तीन सिटीज बतानी होती है, उन तीनों में से कहीं पे भी पोस्टिंग हो जाती है आपकी। तो Auditor जो है वो ट्रांसफरेबल है और होम टाउन के चांसेस खुले रहते हैं। CAG में ऐसा नहीं होता या CGA में भी ऐसा नहीं होता। इनमें आपको ट्रांसफर लेने के लिए सिर्फ और सिर्फ म्यूचुअल ट्रांसफर के लिए ही है, ठीक है। और CAG में आप म्यूचुअल ट्रांसफर ले सकते हो, ट्रांसफरेबल जॉब नहीं है, आप डेपुटेशन पे जा सकते हो दिल्ली वगैरह, ठीक है, लेकिन ट्रांसफर नहीं होता। सेम CGA के साथ भी ऐसा ही है, वहां पे भी ट्रांसफर नहीं होता। कुल मिला के दोनों का जो JOB PROFILE है ना, कुल मिला के सेम ही है, ओके। अब अगर मैं स्टेट एलोकेशन के बारे में बात करूं तो CGDA और CGA में ना रैंडमली अलॉट होता है, फर्क नहीं पड़ता आपकी रैंक कितनी है और कहां पे कितनी वैकेंसी है, आपको वो अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, जहां पे चाहेंगे वो वहां पे आपको स्टेट अलॉट कर सकता है। CAG में ऐसा नहीं होता, CAG में आपके रैंक पे डिपेंड करेगा और वैकेंसी पे डिपेंड करेगा कि कौन से स्टेट में कितनी वैकेंसी है और आपकी क्या रैंक है। तो इसमें मेरिट बेसिस पे मिलता है और CGDA और CGA में रैंडमली मिलता है। तो ये वर्क प्रोफाइल और ट्रांसफर की बात हो गई। अब बात करते हैं प्रमोशंस की, ठीक है। तो Auditor इन, देखो CGA के बारे में मुझे बहुत आइडिया नहीं है, ठीक है, तो मैं इसको प्रमोशन एस्पेक्ट को मैं यहां पे काट देता हूं, ठीक है। अब मैं इन दोनों के बारे में बात करता हूं, ठीक है। देखो CGDA का जो प्रमोशन है ना वो ऐसा है कि आप पहले एसएएस का ग्रुप वन देते हो, फिर आप ग्रुप टू देते हो, दो लेवल होते हैं, दो लेवल है। आप जैसे ही वन और टू दे देते हो, दो साल के बाद आप एलिजिबल हो जाते हो। I don't know अभी कोई नया रूल आया हो जिसके लिए तीन तीन साल हो गया हो, जैसे Auditor इन CAG के लिए तीन साल हो गया है। CGDA का अभी भी दो ही है जहां तक मेरा आइडिया है, बाकी तीन भी हो सकता है, अगर होगा तो मैं कमेंट में पिन कर दूंगा, ठीक है, मैं कंफर्म करके। तो CGDA का प्रमोशन आपको एसएएस देना है और जैसे ही आप एसएएस पास हो जाते हो, ठीक है, जैसे ही आप एसएएस पास हो जाते हो तो आप असिस्टेंट अकाउंट्स ऑफिसर बन जाते हो। और इसमें भी ऐसा ही होता है, लेकिन फर्क क्या है, CGDA में एग्जाम देते ही आप पास हो गए और आप डबल एओ बन गए, लेकिन CAG में ऐसा नहीं होता। CAG में क्या होता है ना कि अगर आपकी एलिजिबिलिटी है और मतलब आपने पास कर लिया है एसएएस और आपके स्टेट में वैकेंसी हो तो ही आप डबल एओ बनोगे, अदरवाइज आपको एडहॉक डबल एओ बनाया जाता है। एडहॉक डबल एओ में क्या होता है कि काम आप सारे ऑडिटर्स और सीनियर Auditor का करोगे, लेकिन आपको सैलरी डबल एओ का मिलेगा। तो इसमें काम कम है, पैसे ज्यादा है। ये Auditor इन CAG में है, लेकिन Auditor में जैसे ही आप डबल एओ बनते हो आपको सीधा अलॉट कर दिया जाएगा। ये बेनिफिट है CGDA का कि डायरेक्ट मिल जाता है, लेकिन CAG में नहीं होता, बट हालांकि सैलरी मिलती रहती है। तो ये दोनों में फर्क है प्रमोशन में। ये तो एसएएस के बाद में है। अगर आप एसएएस क्वालिफाई नहीं करते हो तो आप यहां पे जाते हो Auditor से सीनियर Auditor, ओके, और यहीं पे आप खत्म हो जाती है आपकी प्रमोशन। लेकिन अब यहां बताता हूं, अगर आप एसएएस नहीं निकालते हो तो ये 2800 ग्रेड पे है, ध्यान रखना। फिर आप बनते हो सीनियर Auditor, सीनियर Auditor के बाद आप असिस्टेंट सुपरवाइजर बनते हो, फिर आप असिस्टेंट सुपरवाइजर और फिर आप सुपरवाइजर बन जाते हो। सुपरवाइजर जो है ये 4800 ग्रेड पे की जॉब है, असिस्टेंट सुपरवाइजर 4600 ग्रेड पे की जॉब है और सीनियर Auditor 4200 ग्रेड पे की जॉब है। अगेन इसके लिए आपको एग्जाम पास होना होता है, छोटा सा एग्जाम, एक ही पेपर होता है, वो आप निकाल दोगे, ठीक है। तो प्रमोशंस के बारे में बात करें तो एसएएस के बाद अगर आप एसएएस निकाल देते हो तो फिर CGDA में थोड़ा ज्यादा चांस है कि आप क्लास वन ऑफिसर तक जा सकते हो। एसीडीए बोलते हैं, एसीडीए डीसीडीए बन सकते हो, लेकिन CAG में कम चांसेस होते हैं क्लास वन यानी डीए, सॉरी क्लास वन तो हालांकि सीनियर एओ ही है, तो क्लास वन तो आप थोड़े दिनों में बन जाते हो। सीनियर एओ बनने के चांसेस दोनों में सेम ही लेवल है, लेकिन यही है कि ऑडिट जो CAG है उसमें सीनियर एओ के बाद प्रमोशन नहीं है, बहुत कम चांस है। कमर्शियल में है या फिर अगर आप नॉर्थ ईस्ट वगैरह में या साउथ में है तो आपके चांसेस है, लेकिन CGDA में आप बन सकते हो, आप एसीडीए बन सकते हो, डीसीडीए बन सकते हो, जेसीडीए तक भी जा सकते हो अगर आपने बहुत जल्दी वो कर लिया है। तो प्रमोशनल एसएएस के बाद CGDA का ज्यादा अच्छा है और एसएएस के बिना इसका ज्यादा अच्छा है। अब बात करते हैं टूरिंग के बारे में, तो देखो इसमें टूरिंग ना के बराबर है। एलएओ एक ऑफिस है या एक दो ऑफिस ही है जहां पे टूरिंग है, ठीक है, वो भी टूरिंग बहुत ज्यादा नहीं है, तो Auditor इन CGDA में टूरिंग से डरना नहीं है। सेम है CAG में टूरिंग है, लेकिन आप एक Auditor चाहे तो टूर को अवॉइड कर सकता है। डबल एओ के पास उतना ऑप्शन नहीं रहता, लेकिन ऑडिटर्स की के नंबर्स बहुत ज्यादा है, तो you can easily avoid touring in CAG. CAG में अवॉइड किया जा सकता है, लेकिन अगेन अगर ऑफिस को रिक्वायरमेंट है तो वो भेजेंगे। तो टूरिंग के बारे में दोनों बराबर ही है, लेकिन CAG में यह है कि CAG में टूरिंग है, ठीक है। सो अगर टूरिंग है तो ऑब्वियस सी बात है टीएडीए का चांसेस है, यानी आपको पैसे थोड़े ज्यादा बनेंगे, ठीक है, तो इसीलिए लोग CAG ज्यादा ऑप्ट करते हैं। तो ये तो प्रमोशन हो गया। अब यूपीएससी के लिए मैं बात करूं तो यूपीएससी के लिए बेस्ट कौन सा है?
या तो आप CGDA में जाओ या CGA में जाओ या CAG में जाओ, तीनों में बराबर है, ठीक है। लेकिन जिस लेवल से मैंने बोला है ना उसी तरीके से कि सबसे ज्यादा चांसेस है यूपीएससी की तैयारी के लिए, सबसे ज्यादा टाइम आपको मिलेगा CGA में और CAG में, और सबसे कम चांस मिलेगा CGDA में। चांसेस इन द सेंस कि ऑफिस आवर्स में कितना टाइम है, लेकिन मैं आपको बताता हूं, बहुत लोग पूछते हैं कितना टाइम मिल जाता है ऑफिस में। अगर आप पढ़ने वाले हो ना, SSC की किसी भी जॉब में ना पर डे दो से तीन घंटे या तो आपको मिल ही जाता है काम करने के लिए, आई I mean mean, पढ़ने के लिए, अगर आप खुद से पढ़ना चाहते हो। हाँ, ये नहीं कि फ्री टाइम में आप गप्पे लड़ा रहे हो और फिर बोलोगे कि टाइम नहीं मिलता है, ठीक है। अगर आप दो से तीन घंटे, दो घंटे ढाई घंटे ईजिली पढ़ा जा सकता है किसी भी जॉब में हो, including assistant audit officer and account officer, okay. तो यूपीएससी के लिए बेस्ट कौन सा मैंने बता दिया, तीनों ऑलमोस्ट बराबर है, लेकिन फिर भी मैं चाहूं, मैं बोलूंगा आप या तो CGA ऑप्ट करो या CAG ऑप्ट करो और फिर CGDA ऑप्ट करना अगर आप यूपीएससी के लिए करना चाहते हो। लेकिन वर्क कल्चर के बारे में बात करूं, CGDA का वर्क कल्चर मुझे ज्यादा अच्छा लगता है ऑडिटर्स के लिए, डबल एओ के लिए मुझे CAG और CGA का ज्यादा अच्छा लगता है। तो इन फ्यूचर अगर प्रमोशन लेना है आपको तो ऑब्वियस सी बात है, नहीं प्रमोशन लेना है और चाहते हो कि काम भी अच्छे से होता रहे, पूरा ऑल इंडिया घूमते रहो, तो CGDA ले लो। कट ऑफ के बारे में बात करूं तो इन तीनों में सबसे ज्यादा कट ऑफ जाती है ऑडिटर्स की, फिर जा सॉरी CAG की, फिर CGA की, और सबसे कम रहती है CGDA की। जस्ट बिकॉज कि ये ट्रांसफरेबल है तो लोग लोग थोड़ा कम ऑप्ट करते हैं। अब इन्हीं में मैं आपको Accountant के बारे में भी बता देता हूं, ठीक है। ये मैंने ऑडिटर्स के बारे में सब कुछ बता दिया। अब देखो Accountant का काम क्या है, मैंने जैसे बताया था कि CAG का ना दो डिपार्टमेंट है, एक का काम है ऑडिट करना और दूसरे का काम है अकाउंट मेंटेन करना। तो अगर आप अकाउंट मेंटेन, जिसको हम ए एंड ई बोलते हैं, अकाउंट ऑफिस, CAG का एक अकाउंट ऑफिस होता है, एक ऑडिट ऑफिस होता है। तो अगर आप अकाउंट ऑफिस में जाते हो तो आप Accountant रहते हो, और अगर आप ऑडिट ऑफिस में जाते हो तो आप Auditor होते हो। दोनों को ही स्विच करने का ऑप्शन रहता है। एक Accountant ऑडिट ऑफिसर भी बन सकता है, एक Auditor अकाउंट ऑफिसर भी बन सकता है एसएएस देने के बाद, ठीक है। वो सब्जेक्ट टू वैकेंसी होती है, जब वो आप डिपार्टमेंट में आओगे तो जान लोगे। तो कुल मिला के ये थोड़ा सा ब्रीफिंग था जो मैंने देना था। अगेन Accountant का टूरिंग नहीं है, ओके, Accountant का टूरिंग नहीं है, पढ़ने वढ़ने के लिए ज्यादा टाइम मिलेगा, ओके। तो ये था कुछ एक चीज जो बहुत लोग एक्चुअली में ऑडिटर्स वगैरह ऑप्ट कर रहे हैं, और मुझे लगा कि I am the right one. जितने भी यूट्यूब में अवेलेबल है बंदे पढ़ाने के लिए या फिर जो भी आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है इस जॉब के लिए, आई थिंक कि I am the most qualified, because कि मुझे इस जॉब के बारे में फुल आइडिया है, मैंने खुद किया है, ओके। तो मैं आपको ज़्यादा अच्छे से बता पाता और मैंने बताया भी है। अगर फिर भी कुछ छूट गया है तो कमेंट कर में मुझसे पूछ लेना। थैंक यू सो मच, मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए आप पोस्ट प्रेफरेंस फॉर्म भरते रहो।